दोस्तों, पिछली क्लासेस में हमने company, ledger, unit of measure, stock item आदि को क्रिएट करना सीख लिया है। इसके साथ ही हमने receipt, payment, journal, sales, purchase, contra voucher type में एंट्रीज करना भी सीख लिया है। यदि आपने वे Videos नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाकर पहले उन Videos को जरूर देख लें। दोस्तों, कई अलग-अलग कारणों से हमें लेजर के बैलेंस चेक करना होते हैं, तब कई गलतियां हमारे ध्यान में आती हैं, जैसे कि कोई एंट्री करने से छूट गई है, किसी एंट्री को जल्दबाजी में गलत कर लिया है, कहीं पेमेंट की एंट्री रिसीट में कर ली है या रिसीट की एंट्री पेमेंट में कर ली है, तो कहीं पर डेट या अमाउंट गलत एंटर कर दिया है। तो की गई एंट्रीज को खातों में चेक कैसे करेंगे, छूटी हुई या गलत एंट्रीज को ढूंढेंगे कैसे, छूटी हुई एंट्रीज को एड या इंसर्ट कैसे करेंगे और गलत कर दी गई एंट्रीज में सुधार कैसे करेंगे। इनके अलावा भी खातों को देखते समय की जाने वाली महत्वपूर्ण कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग भी मैं आज की क्लास में बताने वाला हूं, तो इन्हें अच्छे से समझने के लिए क्लास में मेरे साथ अंत तक अवश्य बने रहें। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित Vaya और एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल Learn with Vaya पर। तो आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैंने टैली में पहले से बनी कंपनी ओपन कर ली है और इसमें कई एंट्रीज भी की हुई हैं। अब हमें इन एंट्रीज को चेक करना है। दोस्तों, अगर आप Tally ERP 9 चला रहे हैं तो एंट्रीज को चेक करने के लिए आपको सबसे पहले डिस्प्ले पर जाना होगा, उसके बाद अकाउंट बुक्स पर जाना होगा और उसके बाद लेजर पर जाना होगा। यदि आप चाहें तो हाईलाइटेड अक्षर भी प्रेस कर सकते हैं, जो कि गेटवे ऑफ टैली पर रहते हुए कीबोर्ड से सिर्फ डी ए एल कीज को बारी-बारी से प्रेस करें और आप लेजर्स की एंट्रीज को देख पाएंगे। आप चाहें तो डी एल को शॉर्टकट के तौर पर कहीं नोट कर लें, क्योंकि यह शॉर्टकट बार-बार उपयोग में आता है। दोस्तों, लिस्ट ऑफ लेजर्स दिखाई दे रही है और आपको यहाँ से वह लेजर चुनना है जिसकी एंट्रीज आपको चेक करना है। यदि आप Tally Prime चला रहे हैं तो आप ERP 9 जैसे ही पहले डिस्प्ले, फिर अकाउंट बुक्स और फिर लेजर ऑप्शन पर जा सकते हैं, या कीबोर्ड से डी ए एल की इसको एक एक करके प्रेस कर सकते हैं, या Tally Prime में किसी भी रिपोर्ट पर रहते हुए टॉप बार पर नए जोड़े गए बटन गो टू पर क्लिक करके या इसकी शॉर्टकट की अल्टर के साथ जी प्रेस करके लेजर वाउचर्स पर एंटर करके भी लिस्ट ऑफ लेजर को देख सकते हैं। लिस्ट ऑफ लेजर्स आने के बाद यहाँ से आपको वह लेजर चुनना है जिसे आप चेक करना चाहते हैं। मैं आपको सबसे पहले खर्चों और इनकम या नॉमिनल अकाउंट्स के लेजर चेक करना बता देता हूं। तो मैं यहां से सैलरी का लेजर चुन लेता हूं। इसके लिए मैंने यहां पर एस ए एल टाइप कर दिया है और आप देख सकते हैं कि बाकी के लेजर्स हट गए हैं और सिर्फ एस ए एल से स्टार्ट होने वाले लेजर ही बचे हैं। यहाँ से मैंने सैलरी का लेजर चुन लिया है और एंटर की प्रेस करने पर वह लेजर ओपन हो गया है। अभी पीरियड 1 मार्च से 31 मार्च दिखा रहा है। किसी अन्य पीरियड की एंट्रीज को देखने के लिए पहले हम पीरियड बदलने की कमांड अल्टर के साथ F2 प्रेस कर देते हैं। वैसे आप चाहें तो यहाँ पर सिर्फ F2 की प्रेस करके भी पीरियड बदल सकते हैं, पर ज्यादातर जगह पर F2 की डेट बदलने के लिए होती है, तो आप अल्टर के साथ F2 को ही पीरियड बदलने के लिए याद रख लें। तो मैंने यहाँ पर अल्टर के साथ F2 प्रेस कर दिया है। अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर फ्रॉम और टू डेट पूछी जा रही है, जहां पर आपको कहां से कहां तक का पीरियड लेना है वह एंटर करना है। पहले मैं आपको 1 जनवरी से 31 मार्च तक का पीरियड लेकर बता देता हूं।
यहाँ पर फ्रॉम में मैंने एक जनवरी एंटर कर दिया है और टू में इकतीस मार्च एंटर कर दिया है। आप देख सकते हैं कि पीरियड बदल चुका है। अब मैं आपको पीरियड बदलने के लिए एक ज़रूरी बात बता देता हूँ। मैंने यहाँ पर एक बार फिर से अल्टर के साथ F2 की प्रेस कर दी है। दोस्तों, आपको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है। यदि आपको सारी एंट्रीज देखना है तो यहाँ पर आप फ्रॉम और टू में डेट एंटर करने के बजाय सिर्फ़ स्पेस बार प्रेस कर दें तो शुरुआत से लेकर अंत तक की सारी एंट्रीज दिखाई देने लगेंगी। तो मैंने फ्रॉम में स्पेस प्रेस कर दिया है और टू में भी स्पेस प्रेस कर दिया है। एंटर की प्रेस करने पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सैलरी की पूरे साल की एंट्रीज दिखाई देने लगी हैं। अब मैं आगे बढ़ने से पहले आपको कुछ ज़रूरी कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग बता देता हूँ। कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग बदलने के लिए शॉर्टकट की F12 प्रेस कर देते हैं। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है सेलेक्ट वाउचर टू शो, जहाँ तीन और ऑप्शंस दिए गए हैं। हमें यहाँ पर ऑल वाउचर्स ही रखना है। यदि हम सिर्फ़ क्रेडिट की एंट्रीज देखना चाहें या सिर्फ़ डेबिट की एंट्रीज देखना चाहें तो वैसा ऑप्शन ले सकते हैं। इसके बाद ऑप्शन है फॉर्मेट, जहाँ पर अभी कंडेंस्ड है। इसे डिटेल में करने के लिए डिटेल्ड को ले लेते हैं। पहले मैं आपको इसे डिटेल में करके दिखा देता हूँ, तो सेटिंग को सेव करने के लिए यहाँ पर कंट्रोल के साथ ए प्रेस कर देते हैं। यदि आपने किसी एंट्री में एक से ज़्यादा लेजर्स को डेबिट या क्रेडिट किया हुआ है तो वे कंडेंस्ड मोड में दिखाई नहीं देते हैं। किंतु आप यहाँ देख सकते हैं कि अगस्त माह में सैलरी का पेमेंट करने के लिए बैंक से दो हज़ार रुपए का चेक और पंद्रह सौ रुपए नकद दिए गए हैं और इस कारण से बैंक व कैश के लेजर यहाँ पर क्रेडिट हुए हैं। तो डिटेल में करने पर वे दोनों ही लेजर दिखाई देने लगे हैं। अल्टर के साथ F1 प्रेस करके भी डिटेल मोड से कंडेंस्ड मोड में या वापस से डिटेल मोड में आ सकते हैं। मैं यहाँ पर शॉर्टकट की अल्टर के साथ F1 प्रेस करके कंडेंस्ड मोड में दिखा देता हूँ। अगस्त माह में अब सिर्फ़ वही लेजर दिखा रहा है जिसे पहले क्रेडिट किया गया था। तो किसी एंट्री को सही ढंग से देखने के लिए डिटेल्ड मोड को ऑन कर लेना ज़्यादा अच्छा होता है, इसलिए मैं अल्टर के साथ F1 प्रेस करके इसे फिर से डिटेल्ड मोड में कर लेता हूँ। अब F12 की प्रेस करके एक बार फिर से कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग पर आ जाते हैं। यहाँ अगले ऑप्शन है शो बिल वाइज डिटेल्स और show cost centre details also, जिन्हें मैंने अलग से सेपरेट क्लासेस में डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है, तो इन्हें अभी नो ही रहने देते हैं। आगे के ऑप्शंस बताने से पहले मैं आपको शो नरेशंस बता देता हूँ, उसके बाद बाकी के ऑप्शंस बता दूँगा। तो शो नरेशंस को यस पर सेट करने के बाद हम कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके सेटिंग को सेव कर लेते हैं। यहाँ पर सभी एंट्रीज की नरेशंस दिखाई देने लगी हैं। पर्टिकुलर से यह पता चलता है कि भुगतान का माध्यम क्या है, यह भुगतान नगद किया गया है या बैंक या किसी अन्य माध्यम से किया गया है। अब आगे के ऑप्शंस देखने से पहले हम सैलरी के लेजर को चेक कर लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है। जैसा कि हम गोल्डन रूल्स वाली क्लास में सीख चुके हैं, सभी खर्चों और हानियों के लेजर्स को डेबिट किया जाता है। तो खर्चों के लेजर्स को चेक करते समय खर्चों की सभी एंट्रीज आपको डेबिट साइड में दिखाई देनी चाहिए। अगर खर्चे की कोई एंट्री क्रेडिट साइड में है तो उसे एक बार और जरूर चेक कर लीजिए, वह गलत हो सकती है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, सितंबर महीने के वेतन की एंट्री गलती से पेमेंट वाउचर टाइप के स्थान पर रिसीट वाउचर टाइप में कर दी गई है और इस कारण से यहाँ क्रेडिट साइड में दिखाई दे रही है। हाँ, अगर हम कहीं पर नौकरी कर रहे होते और हमें सैलरी के रूप में आय हुई होती तो वह क्रेडिट साइड में होती, किंतु ऐसा हुआ नहीं है।
और यहाँ पर सैलरी आय न होकर हमारा खर्चा ही है और गलती से इसकी एंट्री क्रेडिट में हो गई है। तो इसे सुधारने के लिए इस एंट्री पर जाकर एंटर की प्रेस कर देते हैं। यहाँ पर हमें रिसीट वाउचर टाइप को पेमेंट वाउचर टाइप में बदलना है। तो इसके लिए पेमेंट वाउचर टाइप की शॉर्टकट की F5 प्रेस करने पर voucher type payment voucher type में बदल चुकी है। सैलरी अकाउंट भी क्रेडिट के बजाय डेबिट हो चुका है। यदि आप डेट, अमाउंट या अन्य कोई चेंज करना चाहें तो वह भी कर सकते हैं, किंतु यहाँ हमें और कोई चेंज नहीं करना है, इसलिए हम कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके इसे सेव कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि एंट्री डेबिट साइड में आ गई है और एंट्री में सुधार हो गया है। लेजर को आगे और चेक करने पर पता चलता है कि नवंबर माह की एंट्री करने से रह गई है। इसके लिए हम चाहें तो वापस से गेटवे ऑफ टैली पर जाकर अकाउंटिंग वाउचर्स या वाउचर से छूटी हुई एंट्री को कर सकते हैं, किंतु आपको वापस से बाहर जाने की जरूरत नहीं है। आप यहीं से छूटी हुई एंट्री को एड या इंसर्ट कर सकते हैं। एड या इंसर्ट करना बताने से पहले मैं आपको किसी एंट्री की डुप्लीकेट एंट्री करना बता देता हूं। चूंकि सैलरी की सारी एंट्रीज लगभग एक जैसी ही हैं, तो हम नई एंट्री करने के बजाय पहले से की गई अक्टूबर की एंट्री की ही डुप्लीकेट एंट्री कर लेते हैं। इसके लिए पहले हम कर्सर को अक्टूबर की एंट्री पर ले चलते हैं और डुप्लीकेट के लिए शॉर्टकट की अल्टर के साथ टू प्रेस कर देते हैं। यहाँ टू अल्फाबेट के ऊपर वाला टू होगा, न कि नंबर पेड वाला two. Accounting voucher creation duplication screen आ गई है, जहां हमें सिर्फ डेट ही बदलना है। तो मैं यहाँ पर डेट बदलने के शॉर्टकट की F2 प्रेस करके 30 नवंबर की डेट ले लेता हूँ। नरेशन पर जाकर इसमें सुधार कर लेते हैं और अब कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके इसे सेव कर लेते हैं। अब इसी प्रकार से आई की एंट्री को चेक कर लेते हैं। आप एस्केप की प्रेस करके वापस से लिस्ट ऑफ लेजर्स पर आ सकते हैं, किंतु हमें ऐसा नहीं करना है और एस्केप की के स्थान पर F4 की को प्रेस करके लिस्ट ऑफ लेजर्स को देखना है, क्योंकि यदि आप एस्केप की प्रेस करके किसी लेजर को चुनते हैं तो हमारे द्वारा की गई सारी कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग और पीरियड की सेटिंग्स चली जाती हैं, जबकि F4 की प्रेस करके लेजर को चुनने पर वे सारी सेटिंग्स बनी रहती हैं। तो मैं एस्केप की के बजाय F4 की को प्रेस कर देता हूं और इंटरेस्ट रिसीव्ड अकाउंट के लेजर को चुन लेता हूं। आप देख सकते हैं कि सारी कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग और पीरियड की सेटिंग अभी भी वैसी ही बनी हुई है। अब हम इस लेजर को भी चेक कर लेते हैं। लेजर को देखने पर यहाँ एक बात पता चली है कि जून माह में ब्याज की एंट्री दो बार कर दी गई है, किंतु होना एक ही बार थी। तो एक एंट्री को अल्टर के साथ डी प्रेस करके डिलीट कर देते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको विशेष सावधानी रखना होगी कि कभी वास्तव में ही एक जैसी एंट्री दो बार हुई हो तो त्रुटिवश उसे डिलीट नहीं कर देना है। तो अल्टर के साथ डी प्रेस करने पर टैली द्वारा डिलीट करने के लिए कंफर्म किया जा रहा है, तो यहाँ पर हम एंटर की प्रेस करके इसे डिलीट कर देते हैं। आप देख सकते हैं कि जून माह की एक एक्स्ट्रा एंट्री डिलीट हो चुकी है। अब इस लेजर को आगे चेक कर लेते हैं। जैसा कि हम गोल्डन रूल्स वाली क्लास में सीख चुके हैं, सभी आय व लाभों के लेजर्स को क्रेडिट किया जाता है। तो आयों व लाभों के लेजर्स चेक करते समय आय व लाभ की सभी एंट्रीज आपको क्रेडिट साइड में दिखाई देनी चाहिए। अगर आय की कोई एंट्री डेबिट साइड में है तो उसे एक बार और जरूर चेक कर लीजिए, वह गलत हो सकती है।
यहाँ हम देख सकते हैं कि अगस्त महीने में मिले ब्याज की एंट्री गलती से रिसीट वाउचर के स्थान पर पेमेंट वाउचर टाइप में कर दी गई है और इस कारण से वह एंट्री यहाँ डेबिट साइड में दिखाई दे रही है। तो इसे सुधारने के लिए इस एंट्री पर एंटर की प्रेस कर देते हैं और यहाँ पर हमें पेमेंट वाउचर को रिसीट वाउचर में बदलना है। तो इसके लिए रिसीट वाउचर की शॉर्टकट की F6 प्रेस करने पर voucher type receipt voucher type में बदल चुकी है और इंटरेस्ट रिसीव्ड अकाउंट भी डेबिट के बजाय क्रेडिट हो चुका है। इसे भी कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके सेव कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि एंट्री क्रेडिट साइड में आ गई है और एंट्री में सुधार हो गया है। अब हम किसी वस्तु या रियल अकाउंट के लेजर को चेक करना सीख लेते हैं। F4 की प्रेस करके लिस्ट ऑफ़ लेजर से हम सेल्स के लेजर को सेलेक्ट करके एंटर कर देते हैं। यहाँ सेल्स के लेजर से हमें यह जानकारी नहीं मिल पा रही है कि बेचा गया माल या बेचा गया स्टॉक आइटम क्या है। तो इसके लिए F12 की प्रेस कर देते हैं और कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग में शो इन्वेंट्री डिटेल्स को यस पर सेट कर देते हैं। कंट्रोल के साथ ए प्रेस करने पर आप देख सकते हैं कि बेचे गए माल की सारी डिटेल भी दिखाई देने लगी हैं कि कौन सा स्टॉक आइटम बेचा गया है, कितनी क्वांटिटी में बेचा गया है और किस भाव से बेचा गया है। इसके बाद एक बार और F12 की प्रेस कर देते हैं और अब शो बैंक डिटेल्स आल्सो को भी यस कर देते हैं, जिससे यदि पेमेंट या रिसीट बैंक के माध्यम से हुआ है तो चेक या ड्राफ्ट का नंबर उसकी डेट आदि दिखाई देने लगेंगे। और शो एडिशनल डिटेल्स पर यस करने से जिस बैंक का चेक या डीडी प्राप्त हुआ है उसकी वह बैंक से संबंधित अन्य अतिरिक्त जानकारियाँ भी मिलने लगेंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डीडी या चेक का नंबर, उसकी डेट और जिस बैंक का चेक या डीडी बना हुआ है उसकी जानकारी भी दिखाई देने लगी है। अब F4 की प्रेस करके लिस्ट ऑफ़ लेजर से हम कैश के लेजर को सेलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों, जैसा कि हम गोल्डन रूल्स वाली क्लास में सीख चुके हैं, कोई भी वस्तु, चाहे वह कैश हो, फर्नीचर हो या माल ही क्यों ना हो, जब वह वस्तु व्यापार में आती है तो उसके लेजर को डेबिट किया जाता है, इसलिए उस वस्तु के आने की एंट्री डेबिट साइड में होना चाहिए, जैसा कि इस एंट्री से पता चल रहा है। और पर्टिकुलर से यह जानकारी मिलेगी कि वह केस कहाँ से आई है, जैसा कि इस एंट्री से पता चल रहा है कि यह केस माल को सेल करने से आई है। इसी प्रकार जब भी व्यापार से केस जाएगी या किसी को पेमेंट किया जाएगा, उसकी एंट्री क्रेडिट साइड में होगी, जैसा कि इस एंट्री से पता चल रहा है। और पर्टिकुलर से यह जानकारी मिलेगी कि वह केस किसे दी गई है या उसे कहां खर्च किया गया है, जैसा कि इस एंट्री से पता चल रहा है कि यह केस वेतन या सैलरी के भुगतान में दी गई है। तो अब हम केस के लेजर को चेक कर लेते हैं। यहाँ पर इस एंट्री को देखते ही हमें पता चल जाता है कि यह एंट्री गलत हो गई है, क्योंकि टेलीफोन का खर्चा होने से यहाँ केस गई होगी और वस्तु जाती है तो नियमानुसार इसे क्रेडिट में होना चाहिए था, जो कि त्रुटिवश डेबिट साइड में है। तो एंटर की प्रेस करके इसे भी रिसीट के बजाय पेमेंट वाउचर टाइप में चेंज कर लेते हैं और सुधार कर सेव कर लेते हैं। यह एंट्री भी सुधर चुकी है। अब हम किसी पार्टी के लेजर को चेक कर लेते हैं। इसके लिए F4 की प्रेस करके मनोहर एंटरप्राइजेस के लेजर को सेलेक्ट कर लेते हैं।
दोस्तों, यहाँ पर कुछ और बताने से पहले यह बता दूं कि किसी पार्टी के लेजर को देखते समय अगर आप चाहें तो अल्टर के साथ सी प्रेस करके पार्टी की कॉन्टैक्ट डिटेल्स को देख सकते हैं। तो यहाँ पर अल्टर के साथ सी प्रेस करने पर पार्टी की कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिखाई देने लगी हैं, जिसे हटाने के लिए हमें एस्केप की प्रेस करना होगी। अब यहाँ पर मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण शॉर्टकट कीज बताने वाला हूँ। यहाँ पर लेजर चेक करते हुए पता चला है कि 20 अप्रैल को दो बार पार्टी से रुपए प्राप्त हुए थे, जिसकी एंट्री करना रह गई है। दोस्तों, छूटी हुई एंट्री को करने के लिए हमें बाहर जाने की जरूरत नहीं है, हम यहीं से छूटी हुई एंट्री को ऐड या इंसर्ट कर सकते हैं। पहले मैं आपको किसी भी तारीख में छूटी हुई एंट्री ऐड करना बता देता हूं। तो इसके लिए सबसे पहले हमने कर्सर को 20 तारीख की एंट्री पर ले लिया है, जो कि सेल्स की एंट्री है, और हमें यहाँ पर एंट्री ऐड करने के लिए शॉर्टकट की अल्टर के साथ ए प्रेस करना होगी। तो अल्टर के साथ ए प्रेस करने पर वाउचर क्रिएशन स्क्रीन ओपन हो जाती है, जहां से हम छूटी हुई एंट्री को कर लेते हैं। चूंकि इस एंट्री में राशि प्राप्त हुई है, इसलिए F6 की प्रेस करके यहाँ पर मनोहर एंटरप्राइजेस से प्राप्त पांच हजार रुपए को जमा करने की एंट्री कर लेते हैं। मैंने यह एंट्री कर ली है और इसे सेव कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि यह एंट्री पहले से की हुई सेल्स की एंट्री के बाद में ऐड हुई है। अब इसी तारीख की छूटी हुई दूसरी एंट्री को करना है, लेकिन इस बार मैं ऐड के बजाय इंसर्ट की शॉर्टकट की यूज करूंगा और वह है अल्टर के साथ आई। तो दोस्तों, अल्टर के साथ आई प्रेस करने पर भी वाउचर क्रिएशन स्क्रीन ओपन हो जाती है, जहां से हम एक बार और छूटी हुई एंट्री को कर लेते हैं। F6 की प्रेस करके यहाँ भी मनोहर एंटरप्राइजेस से प्राप्त चालीस हजार रुपए की एंट्री कर लेते हैं। मैंने यह एंट्री भी कर ली है और इसे भी सेव कर देते हैं। आप देख सकते हैं कि यह एंट्री पहले से की हुई सेल्स की एंट्री के पहले इंसर्ट हो गई है। तो दोस्तों, यदि आप अल्टर के साथ ए प्रेस करके किसी एंट्री को करते हैं तो वह उस डेट में पहले से की हुई एंट्रीज के बाद आती है, किंतु यदि आप अल्टर के साथ आई प्रेस करके किसी एंट्री को करते हैं तो वह उस एंट्री के पहले इंसर्ट होती है जहां पर आपका कर्सर था। दोस्तों, मैं एक बार फिर अल्टर के साथ F1 प्रेस करके इसे डिटेल्ड मोड में ले लेता हूँ। दोस्तों, अभी मनोहर एंटरप्राइजेस का ओपनिंग बैलेंस तीन लाख पैंतीस हजार चार सौ पिचानवे रुपए दिखाई दे रहा है। हम एक बार फिर से F12 की प्रेस करके कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर इंक्लूड ओपनिंग बैलेंसेस को नो पर सेट कर देते हैं। आप देख सकते हैं कि इसने मनोहर एंटरप्राइजेस के ओपनिंग बैलेंस को हटा दिया है और सिर्फ इस वर्ष की की हुई एंट्रियों के आधार पर ही क्लोजिंग बैलेंस को निकाल दिया है। वैसे इस ऑप्शन का यूज ज्यादातर फिल्टर्ड रिपोर्ट्स देखते टाइम किया जाता है, जिसे मैंने आगे की क्लासेस में क्लियर किया है। तो अभी इसे फिर से यस कर देते हैं ताकि हमारा ओपनिंग बैलेंस फिर से आ जाए। दोस्तों, इसके बाद अगली कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग है appearance of stock items names, जिसमें स्टॉक आइटम को कैसे देखा जाना है इसके लिए कई ऑप्शंस दिए हैं। यहाँ से मैं आपको एक ऑप्शन लेकर दिखा देता हूँ। हम यहाँ पर नेम और ब्रैकेट में एलियस ले लेते हैं। आप देख सकते हैं कि स्टॉक आइटम के नाम के साथ ब्रैकेट में एलियस भी दिखाई देने लगे हैं। मैंने एलियस हिंदी में लिए हुए हैं, इसलिए एलियस हिंदी में दिखाई दे रहे हैं। आप एलियस हिंदी के अलावा इंग्लिश, गुजराती या अन्य किसी भी भाषा में ले सकते हैं। अगर आपको जानना है कि टैली में भाषा कैसे बदली जाती है तो मैंने इसके ऊपर अलग से एक वीडियो भी अपलोड किया हुआ है। इसी प्रकार से कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग में अपीयरेंस ऑफ नेम्स को भी आप अपनी इच्छानुसार देख सकते हैं। हम यहाँ पर भी नेम और ब्रैकेट में एलियस ले लेते हैं।
आप देख सकते हैं कि लेजर्स के नाम के साथ नेम और एलियस दोनों दिखाई देने लगे हैं। दोस्तों, इसके बाद कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग में अगला ऑप्शन है सॉर्टिंग मेथड। आप जैसे भी एंट्रीज को सॉर्ट करना चाहें वैसा ऑप्शन ले सकते हैं। अभी यह डिफॉल्ट पर सेट है और मैं यहाँ पर पहले अल्फाबेटिकल ए टू जेड ले लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि दिखाई दे रहे लेजर्स डेट के बजाय अल्फाबेटिकली अरेंज हो गए हैं। सी से स्टार्ट होने वाले लेजर्स पहले आ गए हैं और एस से स्टार्ट होने वाले लेजर्स में भी एस ए वाले लेजर्स पहले आए हैं और एस टी वाला लेजर फिर उसके बाद आया है। अब मैं यहाँ पर अमाउंट इंक्रीजिंग ऑप्शन लेकर दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कि सारे लेजर्स अमाउंट के अनुसार अरेंज हो गए हैं। छोटे अमाउंट की एंट्रीज पहले दिखाई देने लगी हैं और बड़े अमाउंट की एंट्रीज बाद में हैं। अगर आप चाहते हैं कि बड़े अमाउंट की एंट्रीज पहले हो जाए और छोटे अमाउंट की एंट्रीज बाद में आए तो आपको यहाँ से अमाउंट डिक्रीजिंग लेना होगा। आप देख सकते हैं कि बड़े अमाउंट की एंट्रीज पहले आ गई है और छोटे अमाउंट की एंट्रीज बाद में आई हैं। इसे हम फिर से डिफॉल्ट पर सेट कर देते हैं। दोस्तों, कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग में यहाँ आखिरी ऑप्शन है शो रनिंग बैलेंसेस। इसे यस पर सेट कर देते हैं। आप देख सकते हैं कि इसे यस पर सेट करने से खुले हुए लेजर का हर एंट्री के बाद का बैलेंस दिखाई देने लगा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मनोहर एंटरप्राइजेस का ओपनिंग बैलेंस तीन लाख पैंतीस हजार चार सौ पिचानवे रुपए है। एक तारीख को उसके द्वारा पच्चीस हजार रुपए जमा करवाने पर बचा हुआ बैलेंस तीन लाख दस हजार चार सौ पिचानवे रुपए दिखाई दे रहा है और इसी प्रकार से आगे भी हर एंट्री के बाद का बैलेंस दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, आज की क्लास में हमने कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग के कई महत्वपूर्ण ऑप्शंस को समझा है और होने वाली संभावित गलतियों के बारे में भी जाना है। मुझे पूरा विश्वास है कि आज की क्लास आपको जरूर पसंद आई होगी। यदि आपके कोई डाउट्स या सुझाव हो तो कमेंट्स में जरूर लिखें। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक व शेयर जरूर करें और दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर भी जरूर क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको तुरंत मिल सकें। क्लास में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।